आज बन रहा है Maa Beti Rasoda में चार लेयर वाला veg sandwich. बहुत ही हेल्थफुल ये सैंडविच है, बहुत ही प्रोटीन रिच और टेस्टी ये सैंडविच बन करके तैयार होते हैं। चलिए हमारे साथ किचन में।
वाइट ब्रेड स्लाइस, दही, मक्खन, गोल गोल कटा हुआ टमाटर, हरा धनिया, प्याज, शिमला मिर्च, उबला हुआ आलू, खीरा। हम यहाँ लेंगे हमारा पहला ब्रेड स्लाइस, उस पर लगाएंगे बटर अच्छी तरह से चारों कोनों में। ऐड करेंगे हमारे गोल गोल काटे हुए टमाटर। देखिए पूरे ब्रेड स्लाइस पे हमने हमारे टमाटर लगा लिए हैं। टमाटर के ऊपर एक लेयर हम हमारे कुकुम्बर यानी खीरे की लगाएंगे। स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, रोस्टेड जीरा पाउडर। हम यहाँ मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। लगाएंगे हमारा दूसरा ब्रेड स्लाइस। ब्रेड स्लाइस पर हम स्प्रेड करेंगे टमाटो केचप। हमने टमाटो सॉस को भी अच्छी तरह से पूरी ब्रेड पर स्प्रेड कर लिया है। अब हम इस पे ऐड करेंगे हमारा उबला हुआ आलू। सब्जियां हम इसमें भरपूर लगाएंगे, तभी हमारा बहुत ही हेल्दी ब्रेड सैंडविच बन करके तैयार होगा। आप यहाँ ब्रेड मल्टीग्रेन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। आलू के ऊपर हम ऐड करेंगे हमारा चाट मसाला। आलू के ऊपर हम लगा लेते हैं हमारी गोल गोल काटी हुई शिमला मिर्च। आप यहाँ शिमला मिर्च लाल, पीली और हरी तीनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं या तीनों भी यूज़ कर सकते हैं। स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा हरा धनिया। ऐड करेंगे हमारा तीसरा ब्रेड स्लाइस। इस ब्रेड स्लाइस पर हम फिर से लगाएंगे बटर अच्छी तरह से चारों कोनों में। अच्छी तरह से हमने बटर लगा करके तैयार कर लिया है। पहले हम इस पे प्याज के स्लाइसेस लगाएंगे। पूरी ब्रेड को हम प्याज से कवर करेंगे। हमने यहाँ प्याज के साथ साथ खीरा, टमाटर, शिमला मिर्च भी ऐड कर दी है। अब हम इस पे भी खूब सारा हरा धनिया डालेंगे, ये देखिए, और ऐड करेंगे थोड़ा चाट मसाला। चौथी ब्रेड स्लाइस पर भी हम हमारा केचप ऐड करेंगे। अब इस पर सॉस का पार्ट नीचे करते हुए हम ब्रेड लगाएंगे। ये देखिए तैयार है हमारा चार लेयर वाला veg sandwich. बहुत ही हेल्दी हमारा सैंडविच बन करके तैयार हुआ है।
देखिए कितना कलरफुल हमारा सैंडविच बन करके तैयार हुआ है। वाकई में हमारा सैंडविच बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। इस सैंडविच को आप कभी भी अपने घर में बना करके तैयार कर सकते हैं। इसकी कटिंग हम कर लेते हैं। आशा करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आप भी अपने घरों में बनाएंगे और अपने अनुभव माँ बेटी के साथ ज़रूर शेयर करेंगे। देखिए अभी मैं आपको इसको काट के दिखा देती हूँ। तैयार है हमारे colourful sandwich. Thanks for watching.